हालो फ्रेंड्स गूड मार्निंग कैसे आप सब फ्रेंड्स आज का टॉपिक है माइग्रेन माइग्रेन की प्रॉबलम 99% लोगों में हो गई है ठीक है न यह बच्चे बच्चे में भी होती है तो मेरे को पिछले 10 साल से माइग्रेन था ठीक है तो मैं मतलब आप यकीन नहीं मानोगे मैंने इस माइग्रेन का सॉल्यूशन खुद से ढूंदा है मेरे डॉक्टर के मैडिसन भी चली थी काफी कुछ कोई बोलता था हार्ट की प्रॉबलम है कोई कुछ बोलता था कोई कुछ बोलता था चक्कर तक आते थे फ्योश होके गिर जाती थी खैंस कि हाने साथ माइग्रीन तो बेसिकुड़ विलो क्यास्थ है कि मैईग्रीन की problem से कैसे बाहर निकला जाए माइग्रीन की problem से अप माइग्रीन की विज्य से एक जगा concentrate नहीं करते हो क्युक्ति माइग्रीन एक ऐसी problem है जिसमें सिर में दर्द, चक्कर, यहां पर पेन होता है, यहां से पेन स्टार्ट होता है, यहां पर सुई चुपती है, ठीक है न, तो मतलब इनसान पता नहीं लगा पाता है, अगर किसी को हार्ट की प्रॉब्लम भी है, तो आप जो मैं अभी आपको बताने जा रही हूं, तो बाकी यह एक 100% गारंटी सॉलीशन है, समझ गए, मैं आपको कुछ सावधान पूरवक, सावधानी पूरवक आपको कुछ बाते बताना चाहूंगी, जिन जिन लोगों को सबसे ज्यादा माइगरेन है, सबसे ज्यादा माइगरेन है, ठीक है न, वो एक तो जोगिंग न करें, क्योंकि मैडिटेशन से और ज्यादा चक्कर आएंगे उनको, समझ गए, मैडिटेशन से सिर्फ आप ध्यान लगा सकते हो, और कुछ नहीं, जब आपको माइगरेन है, आप एक जगे कंसंट्रेट नहीं कर पाओगे, तो ध्यान कहां से लगा पाओगे, इसलिए आप माइगरेन मेडिटेशन तो बिलकुल भी मत कीजेगा, इट्स वेरी हामफुल, ठीक है, दूसरा, दूसरा मैं आपको बताने जा रही हूँ, कि जो हार्ट पेशन्ट होता है, उसके लिए भी ये एकसरसाइज, या आप योगा मानिये, कुछ भी मानिये, ठीक है ना, ये बह और बहुत जरुरी है, बहुत जादा, चाहे किसी को, क्योंकि इसका लिंग सीधा प्रेइन से होता है, हार्ट का लिंग सीधा प्रेइन से होता है, और सारी प्राब्लम्स यहीं से स्टार्ट होती है, माइगरेन की हो, चाहे हार्ट की हो, समझगे, सारी प्राब्लम्स यहां सेरे स्टार्ट होती है और यहां आती है समझे है यहां आती है इसलिए बैून को जो बताने जा रही है समझके इसमें देखे मैं आपको पहले एक इंस्टरक्षण दे देती हूँ जिसको भी सबसे ज्याता माईग्रेन है, वो इस exercise को एक दिन में दो बार करे, एक दिन में दो बार, जिसको सबसर जाधा problem है, वो सिर्फ एक exercise two times repeat करे, जिसको थोड़ा सा medium है, वो five times repeat करे, five times से जाधा नहीं करना है हैं आप को एक दिन में आप दो बार कर सकते हैं 55 करके मैं आपको बताने जा रही हूँ कैसे इन्हें आप यह कही पर दो अदो बैठ के कर सकते हैं मैं अपने सोफेफे बैठ के गर रही हूं कि क्का आप यहां किसे आ matchunder है ठीक है आप स्ट्रेट हो जाएए हातों को बिल्कुल सीधा कीजिए ठीक है अभी देखे मैं क्या करने जा रही हूं मैं यहां मैं हाथ रखूंगी और इसको जितना हो सके आप इधर से खीचनी की कोशिश कीजिएगा ठीक है इधर जितना हो सके आप इधर से खीचनी कोशिश कीजिए अगर कोई आपकी हैल्प कर सकता है घर में तो आप यह चीज पकड़कर और ऐसे जितना आप खीचेंगे उतनी आपकी नसे खुलेंगी माइगरेन में क्या होता है कि जो यह हमारी जो बॉन होती है यह स्ट्रेट होनी चाहिए समझ गए ऐसे होनी चाहिए और यह ऐसे हो जाती है समझ गए जिसकी वज़े से जो हमारा जो ब्लड सर्कुलेशन वाला जो नर्व है वो दब जाता है और ब्लड सर्कुलेशन प्रॉपर तरीके से नहीं हो पाता है उसके जिससे क्या होता है हमारी हार्ट पे प्रेशर पड़ता है और माइंड पे प्रेशर पड़ता है जिसस से कर सकते हैं दिखिए मैंने टू टाइम्स किया ठीक है फिर थ्री टाइम्स यह बिल्कुल 100% गैरेंटी का इलाज है आपको किसी मैडिसन की जुरुवत नी पड़ेगी यह मेरी गैरेंटी है अब आप क्या करेंगे यहां यहां हाथ रखेंगे दोनों ऐसे इस तरीके से और ऐसे कर्दन को जितना नीचे ले जाएंगे उतना ज्यादा बैटर होगा समझ गए इस तरीके से आप करेंगे दूसरा मैं आपको बता देती हूं ऐसे जितना ज्यादा पीछे ले जाएंगे उतना ज्यादा बैटर होगा सारा स्ट्रेच यहां पर पढ़ना चाहिए यहां पर मैं आपको दूसरा बता देती हूं यह यह आप यहां करेंगे उपर की साइड की चाहिए गरदन और कंदे नीचे जाने चाहिए ऐसे समझ गे अब यह यहां जितना प्रेशर दोगी उतना ज्यादा बेटर है एक लंबे सी सास चोड़ेंगे फिर स्टार्ट करेंगे प्रेंड्स यह बात जरूर ध्यान रखिएगा आपको मेडिटेशन बिलकुल नहीं करना है मेडिटेशन की वजह से माइगाइन भड़ता है हमेशा समझ गए को हाट पैशन को भी क्या होता है उनकी न सही बलॉइब होती प्लउप होती है आगे जाके आपका बीपी वगरार में यह माइगें की प्रॉबल्म होती वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है ठीक है बीपी में भी बहुत ज़्यादा हामफुल होती है और हाट में भी इसलिए प्लीज इस एक्सरसाइज को आप करेंगे गैरंटी है मेरी कि आप दो महीना इसको कर लीजे मत्यूं 되면 मत्यादा बहुता जो मत्यादा दूऱ् आप और बदा है कि वहादा में एक कि मेरे कर दो दो सोबहादाना सबस्राइद दो जाए की अि आप कर सकते आप इसको यह गर्दन के यहाँ पर यहां यहां neck पर यहां यहां आप तक ही लगाकेма यह गर्दन आपकी यह करना है और जो भी कोई लेट कर mobile तरह समझ रहे हैं जो भी कोई लेट कर mobile तरह करता है वो कभी भी तक है को ऊचा करके mobile यूज न करी प्लीज मेरी आपसे रिक्वेस्ट है अगर आप अपनी इस विमारी को दूरू करना चाहते हैं मेरा आप ये प्रयोग एक बार यूज कीजिएगा आपको पूरी लाइफ के लिए बैनिफेट होगा आप अपने घर में बच्चों को बड़ों को सबको करा सकते हैं ये तो फ्रेंड्स मैं अपने घर में सभी को कराती हूँ और अगर आपका बच्चा पढ़ रहा है उसके लिए भी बहुत ज़्यादा वेली फिट है क्योंकि इसमें आई साइड वीक नहीं होती है आपके गर्धन पर प्रेशर नहीं पड़ता है आपके हार्ट पर प्रेशर नहीं पड़ता है आपके माइंड पर प्रेशर नहीं पड़ता है क्योंकि बड़ी में यही चीज़े एक मेन है जिसको हमें बहुत ज़्यादा केरिंग के साथ करना पड़ता है तो friends अगर आपको मेरी बाते समझ में आई हैं और मेरी बाते मलब आप अगर apply करना चाते हैं तो thank you very much and मेरा चैनल subscribe करने ना भूले प्लीज पहले जाके आप bell icon पर press कीजिए और मेरा चैनल subscribe कीजिए thank you very much